साथियों, परियावरन मंत्राले, चाहे जिसकी सी राज्य में हो या केंदर में, उनके दाईतों का विस्तार बहुत बड़ा है, इसे संकुची दाइरे में नहीं देखा जाना चाहिए. दुर्भाग्य से समय के साथ हमारी व्यवस्ता में एक सोच ये हावी होती यहीं चली गई, कि परियावरन मंत्राले की भूमी का रेगुलेटर के तोर पर ज्यादा है. लेकिन मैं समत्ता हूँ, परियावरन मंत्राले का काम रेगुलेटर से भी जादा परियावरन को प्रोचसाहित करने का है. हर वो काम जिससे परियावरन की रक्षा हो रही हो, उसमें आपके मंत्राले का रोल बहुत बड़ा है. अब जैसे सर्कुलर एकानामी का विशह हैं, सर्कुलर एकानामी हमारी परंपरा का हिसा रही है, भारत के लोगों को सर्कुलर एकानामी सिखानी पड़े ऐसा नहीं है. हम कभी प्रकुती के सुषक नहीं रहें, सदे प्रकुती के पोशक रहें हैं। भरपूर पानी रहता था, उसके बावजूद भी. अगर किसी को गांधी जी ने देख लिया कि पानी को बरबाद कर रहा है, तो गांधी जी उसे टोके भी ना रहते नहीं थे. इतना पानी सामने होना था, फिर भी पानी बरबाद नहीं होना देजिए थे. कि आज कितने ही घरों में आप में से साइज हर कोई को पता होगा हरें के घर में होगा अनेक घर ऐसे हैं कपड़े हो अख़बार हो और भी छोटी मुटी चीजे हो हर चीज को हमारे यहां रियूज किया जाता है रिसाइकल किया जाता है और जब तक उसका बिलकुल समापती न हो जाए तब तक हम उप्योग करते रहेते हैं अपने परिवारों का समस्कार है और ये कोई कंजूसी नहीं है ये प्रकूति के प्रती सजगता है संबेदना है ये कोई कंजूसी के कारण लोग एकी चीज दस जगत बारूप्यों करते हैं ये सभी हमारे जो परियामण मंत्रिया आज आए हैं मैं उनको आगर करूँगा कि आप भी अपने राज्यों में सर्कूलर एकोनोमी को जाता से ज़्यादा बढ़ावाते हैं अगर स्कूल में भी बच्चों को कहा जाए कि आप अपने घर में सर्कूलर एकोनोमी की दुर्ष्ट्री से क्या हो रहा है जर ढून के लिए आओ हर सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट और सिंगल यूज प्लास्टिक से मुक्ति के हमारे अभियान को भी ताकत मिलेगी इसके लिए हमें पंचायतों स्थानिय निकायों स्वयम सहायता समूह वहां से लेकर MSM इस्तक को हर किसु को पुलसाइद करना चाहिए उनको दिशा देनी चा यह सात्यों सर्कुलर एकोनामी को गति देने के लिए ही अब पिछले साल हमारी सरकार ने अपनी भारत सरकार ने वेहिकल स्क्रेपिंग पॉलिसी भी लागू की है अब क्या राज्यों में यह वेहिकल स्क्रेपिंग पॉलिसी को लाब उठाने के लिए को रोड मैप बना क्या उसके लिए जो प्राइवेट पार्टियों का इन्वेस्टमन चाहिए उनको जमीन चाहिए ताकि स्क्रेपिंग को इंप्लिमेंट करने के लिए काम आए उसी प तो हमें पहले भारत सरकार के जितने वेहिकल है जो अपनी उमर पार कर चुके हैं, जो किलोमेटर पार कर चुके हैं, उनको स्क्रैपिंग में सबसे पहले लाओ को पार को उद्द चालू हो जाए। क्या राज्यों में भी परियावरान मंत्रा लए अपने राज्य को संसिटाइज करें कि आपके राज्य में जीतनी वहिकर्स होंगे उसको स्क्रेपिंग परिशेप सबसे पहले हम शुरू कर लें स्क्रेपिंग करने वालों को बुला लें और फिर उसके अकान नई गाड़िय भी आएगी, फ्यूल भी बचेगा, एक प्रकार से हम बहुत बड़ी मदद कर सकते हैं, लेकिन नीती अगर भारत अगाने बनी पड़ी रही है, तो परियावरान मंत्रा लेंगों को देश की बायो फ्यूल पॉलिसी पर भी तेजी से काम करने क्या वशकता है, अब जो कभी ये कारकम बन जाए, राज्य ताय करें, कि हमारे राज्य के जितने वेहिकल है, उसमें हम सबसे जादा बायो फ्यूल ब्लैंडिंग करके ही वेहिकल चलाएंगे, देश में कॉंपुटिशन का माहोल बनेगा, देखिए परियावरान मंत्रा लेंगों को इस पॉलिस के नए रिकॉर्ड आज भारत बना रहा है, अगर राज्य भी इसके साथ जुड़ जाएं, तो हम कितनी तेजी से बढ़ सकते हैं, मेरा तो सुझाव ये भी होगा, कि हम इथेनल उत्पादन और इथेनल ब्लैंडिंग राज्यों के बीच में स्परधा हो, साल में एक बार उनको सर्टिफाई किया जाए, कि कौन राज्य और इसे काराण हमारे किसानों को बहुत मतद मिलेगी, खेत का जो वेस्ट है, वो भी इनकम देना शुरू कर देगा, हमें इस हेल्दी कॉंपेटिशन को बढ़ावा देना है, इतन तंदुर स्परधा राज्यों के बीच, श जन भागिदारी की ताकत मिल जाएगी, और जो चीज आज हमें रुकावट लगती हैं, वो हमारे लिए नई छीती जों को पार करने का एक बहुत बढ़ा माध्यम बन जाएगे, अब देखिए, हम सब ने अनुभो किया है, कि LED बल्ब बिजली बचाता है, कार्बन एमिशन बचाता है, पैसे बचाता है, क्या हमारा पर्यावरन मंत्रा ले, हमारा राज्य का बिजली मंत्रा ले, हमारा राज्य का अर्बन मंत्रा ले, लगातार बैठ करके मोनिटर करें, वही LED बल्ब हर स्ट्रीट लाइट पर लगा है का नहीं लगा है, हर सरकारी दफ्तरों में LED बल्ब लगा है कि नहीं लगा है LED का जो हे सारा movement चला है जो इतनी और चट करता है पैसे बचाता है एन्वर्मेंट की भी शेवा करता है आप इसको लीड कर सकते हैं आपका Department लीड कर सकता है उसी प्रगारजे हमें हमारे संसाधनों को भी बचाना अब पानी हर कोई कहता है पानी को बचाना यह बहुत बड़ा काम है अभी जो हमने आजाजी कामरत महोसों में 75-75 अमरत सुरवर बनाने के लिए कहा है कि आ परियावरन मंत्राले बन विभाग इसको लीड कर रहा है क्या जल सवरक्षन का बल दे रहा है क्या उसी प्रकार से पर्यावण मंत्राले और Agriculture Ministry मिल करके पर ड्रीप इरिगेशन, टपक सीचाई, माइक्रो इरिगेशन उस पर बल देता है क्या यहाँने परियावण मंत्राले के ऐसा है कि जो हर्प मंत्राले को दिशा दे सकता है, गती दे सकता है, प्रेरणा दे सकता है, और परिणाम ले सकता है आजकल हम देखते हैं कि कभी जिन राज्यों में पानी की बहूलता थी ग्राउन वाटर उपर रहता था वहां आज पानी के लिए बहुत बड़ा जंग करना पड़ रहा है पानी की किलत है हजार हजार बारा सो बारा सो फिट नीचे जाना पड़ रहा है साथियों ये चुनावती सिर्फ पानी से जुड़े विभाकी नहीं है बलकि परियावरान विभाको भी उससे इतना ही बड़ी चुनावती समझना चाहिए आजकल आप देख रहे हैं कि देश के हर जिले में जैसा मैंने आपको कहा अमरत स्वरोवर का अभ्यान चल रहा है देखाओगा हमारे किसानों में केमिकल फ्री खेती नेचरल फार्मिंग अब यू तो लगता है वो अग्रिकल्टर डिपार्टमेंट का है लेकिन अगर हमारा परियावरान मंत्रा लाई जुड़ जाए तो उसको एक नई ताकत मिल जाएगी प्राकृतिक खेती ये भी परियावरन की रक्षा का काम करता है ये हमारी धर्ती माता की रक्षा करना ये भी एक बहुत बड़ा काम है इसलिए ही मैं कहता हूँ कि बदलते हुए इस समय में परियावरन मंत्रा लाई द्वारा पार्टिसिपेटिव और इंटिग्रेटर एप्रोट लेकर काम करना बहुत आवशक है जब परियावरन मंत्रा लाई के दुरुष्टि वर लेगी लक्ष तय होंगे राह निर्धारित हो जाएगी मुझे पुरा विश्वास है था थियो प्रक्रूति का भी उतना ही भला होगा